हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome back to Om Kleem Krishnaya Namaha. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आपके और आपके पार्टनर के बीच की दूरियां मिटाने वाला उपाय। अगर आप लोगों के झगड़े चल रहे हैं या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, बातचीत बंद है या आपको ब्लॉक किया हुआ है, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम है, प्यार कम हो गया है या कमिटमेंट करके आप पीछे हट गए हैं, तो इस उपाय को करने से आप लोगों के बीच की दूरियां हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। और जिन्हें भी आप अपना बनाना चाहते हो, अपना हमसफ़र बनाना चाहते हो, love marriage करना चाहते हो या आप चाहते हो कि आपके एक्स आपकी लाइफ में वापस आ जाए, तो ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। बहुत ज़्यादा सिंपल उपाय है। आपने क्या करना है, एक शहद की शीशी लेनी है और आपने एक भोजपत्र लेना है। भोजपत्र आपको पूजा वाली दुकान से बहुत ईजिली मिल जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, उस भोजपत्र पर आपने अपना और अपने पार्टनर का नाम लिखना है, ठीक है। लाल रंग के पेन से या लाल रंग के स्केच पेन से भी लिख सकते हैं। और ये आज अगर शुक्रवार के दिन ये उपाय आप कर लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। नाम लिखने के बाद आपने क्या करना है, उस भोजपत्र को अपने हाथों के बीच में रख के, जैसे हाथ जोड़ते हैं, प्रार्थना करते हैं, अपने हाथों के बीच में रख के आपने भगवान से, अपने ईश्वर से, जिनको भी आप मानते हैं, उनसे प्रार्थना करनी है कि हम हमेशा के लिए एक हो जाएं, ठीक है। और आप मंत्र का जाप भी कर सकते हैं, जिन भी देवी देवता को मानते हैं उनके किसी भी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। और आपने उसके बाद क्या करना है, जब आप 5 से 7 मिनट आपने प्रार्थना करनी है, उसके बाद आपने क्या करना है, उस भोजपत्र को एक बार फोल्ड करना है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक बार फोल्ड करके शहद की शीशी में डुबो के और उसको शहद की शीशी को अच्छे से बंद करके, टाइटली बंद करके घर में किसी सुरक्षित स्थान पे रखना है जहाँ पे कोई उसे छेड़ ना पाए, ठीक है। ऐसी जगह रख दें कि कोई उसे छेड़े नहीं या शहद की शीशी कहीं गिरे नहीं, सुरक्षित स्थान पे रख दें और उसको वहीं पड़ा रहने दें। इससे ये होगा कि आप लोगों के रिश्तों में मिठास आएगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, बातचीत बंद है या लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं या love marriage में प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी अगर ऐसी प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। आपके आपसी रिश्ते मधुर होंगे, love marriage में आपको हेल्प मिलेगी इस उपाय को करने से और हमेशा के लिए वो आपके हो जाएंगे, आप और भी ज़्यादा करीब आने लगेंगे।